सामने वाले की शादी हो रही है। अब वो फिर भी उसको है कि नहीं उसने बोला था कि मैं बात करूँगा या करूँगी तो वो फिर भी इतना वेट कर रहे हैं कि नहीं, मेरा ब्रेकअप नहीं हुआ है, वो बात करेगी मुझसे, शादी कर रही है, कर रही है।
डिनाइल फ़ेज़ में है।
डिनाइल में रहते हैं, प्रॉपर डिनाइल में। लेकिन अगर आप खुद को प्यार नहीं कर रहे हो ना तो कहीं ना कहीं आपके साथ गलत होता ही है, कहीं ना कहीं आपके साथ आपका दिल टूटता है, आपके साथ बुरा होता है, क्योंकि आप अपनी सोल को कहीं ना कहीं तड़पा रहे हो, अपनी सोल के साथ अच्छा नहीं कर रहे हो। कम्युनिकेट करो कभी भी कोई भी प्रॉब्लम है, क्योंकि लोगों के साथ दिक्कत यह है कि आप अपने पार्टनर से नहीं दूसरों से पहले बात करना शुरू कर देते हो, कभी अपने फ्रेंड से, कभी अपने बेस्ट फ्रेंड से, कभी किसी थर्ड पर्सन से। जो भी प्रॉब्लम है, चाहे वो हस्बैंड वाइफ की हो, चाहे वो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की भी क्यों ना हो, हमेशा अपने आप को ओपन करो कॉन्वर्जेशंस के लिए, क्योंकि कई बार ये होता है कि आप सामने वाले को इतना मजबूर कर देते हो कि वो आपसे खुल के शेयर नहीं कर पाता हर एक चीज़।
सो, अनुभव हमने काफ़ी बातें की कि क्यों Breakups होते हैं क्यों डाइवोर्सेज होते हैं। और अब अगर कुछ सॉल्यूशंस तुम बता सको कि जो लोग इससे गुजर रहे हैं सपोज़ किसी का डाइवोर्स हो गया है या ब्रेकअप हो गया है तो वो जो रिबाउंड करना है उसके कुछ अगर कुछ टिप्स दे सको कि वो कैसे रिबाउंड कर सकते हैं if you can give some tips
जब एक इंसान मूव ऑन कर रहा होता है ना, तो सबसे ज़्यादा उसके अंदर ये चीज़ होती है कि मुझे जल्दी से कुछ करना है, जल्दी से मैं उस चीज़ को अचीव करना चाहता हूँ जो मुझे दिख रही है, जो नॉर्मली लोग देखते हैं कि हाँ एक इंसान नॉर्मल है, मुझे इसके जैसा बनना है। तो वो जल्दबाजी जो मन के अंदर आ जाती है ना, जल्दबाजी से चीज़ें नहीं हो सकती। अगर आपको मूव ऑन करना है तो आपको एक होता है ना पेशेंस रखना पड़ता है, आपको टाइम देना पड़ता है अपनी सोल को, अपने इमोशंस को, अपनी mental health को हील करने के लिए, क्योंकि ये चीज़ें ओवरनाइट नहीं हो सकती। कोई भी इंसान कितने से बड़ी बड़ी कितनी बड़ी से बड़ी एडवाइस दे दे, चाहे कुछ भी कर लो आप, लेकिन एकदम से नहीं हो सकता। आप मोटिवेट जल्दी हो सकते हो, लेकिन आपको उस चीज़ को अचीव करने के लिए कंसिस्टेंटली अपने ऊपर वर्क भी करना पड़ेगा, प्लस इसके साथ साथ अपने अपने आप को टाइम देना पड़ेगा। एक चीज़ होती है एक्सेप्टेंस लाना, हम ये चीज़ एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं होते। कई बार मैंने ऐसे केसेस भी एनकाउंटर किए हैं जहाँ पे लोग ये मानने के लिए रेडी नहीं होते हैं कि मेरा ब्रेकअप हो गया है या मैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करूँ कि मेरा ब्रेकअप हो गया है, they still want to try. सामने वाले की शादी हो रही है, अब वो फिर भी उसको है कि नहीं, उसने बोला था कि मैं बात करूँगा या करूँगी, तो वो फिर भी इतना वेट कर रहे हैं कि नहीं मेरा ब्रेकअप नहीं हुआ है, वो बात करेगी मुझसे, शादी कर रही है, कर रही है।
डिनाइल फ़ेज़ में है।
डिनाइल में रहते हैं, प्रॉपर डिनाइल में। तो मैं उनको वही चीज़ समझाने की कोशिश करता हूँ कि आप एक्सेप्ट करो, acceptance is the key to be free. मैंने हमेशा ये चीज़ सुनी है, पढ़ी है, मैंने लोगों को भी ये चीज़ समझाई है। If you want to Free your soul from all this mess you have to accept things जब तक आप एक्सेप्ट नहीं करते हो अपनी लाइफ में कोई भी चीज़ हो रही है, तब तक आप उस चीज़ में आगे नहीं बढ़ पाते हो। मूव ऑन करने के लिए सबसे बड़ी चीज़ एक्सेप्टेंस होती है। उसके बाद आता है अपने आप को टाइम देना, उसके बाद आता है उस इंसान से कम्युनिकेशन ब्रेक करना। क्योंकि लोगों के साथ में मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं, बात भी कर रहे हैं, मूव ऑन भी करना है। या तो आप बात कर सकते हो या आप मूव ऑन कर सकते हो, दोनों चीज़ें एक साथ तो नहीं कर सकते।
दोनों चीज़ें नहीं राइट
मूव ऑन भी करना है, बात भी करनी है।
मतलब वो कई बार एक चिड़िया डाल पे बैठी है तो वो अगर डाल को पकड़ के रहेगी तो उड़ नहीं सकती, उसे अगर उड़ना है तो उस डाल को वैक्यूम को छोड़ना पड़ेगा let go करना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। पैरों पे जंजीरें बाँध के अगर आप सोचते हो कि आपको बाहर निकलना है, घर से बाहर जाना है, कुछ भी करना है, तो वो नहीं हो सकता। आपको वो जंजीरें तोड़नी होंगी, वो कम्युनिकेशन ख़त्म करना पड़ेगा ताकि आप इस चीज़ जगह से बाहर निकल पाओ। तो ये चीज़ मैंने देखी है, इस चीज़ को भी मैं लोगों को समझाता हूँ कि एक्सेप्टेंस तो है ही,
पेशेंस रखें एक्सेप्टेंस रखें।
पेशेंस हो गया, एक्सेप्टेंस हो गया, और अपने आप को टाइम देना, अपनी सोल को हील करने के लिए टाइम देना। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि आप लोगों से वेंट आउट करने की कोशिश करते हो, एक्सप्रेस your your self, अपने अंदर इतना मत रखो। किसी भी ज़रिए, अगर कोई नहीं है आपके पास लाइफ में कि हाँ मेरे पास कोई नहीं है, मैं अकेला हूँ बिल्कुल, अब मैं क्या करूँ, अरे कोई नहीं है कोई बात नहीं, आप एक्सप्रेस करना शुरू करो किसी भी फॉर्म में, लिखना शुरू करो या किसी भी वे में एक्सप्रेस करो। अगर आपको लगता है कि आप लिख सकते हो तो लिखना शुरू करो, मेक अ डायरी, डायरी पे लिखना शुरू करो या किसी से शेयर करना शुरू करो, कोई भी दोस्त, कोई भी इंसान ऐसा हो। अगर फिर भी चीज़ें वर्कआउट नहीं कर रही हैं, so you should focus on loving yourself, क्योंकि एट द एंड हमें वही करना होता है। मैंने स्पिरिचुअलिटी में भी मैं बिलीव करता हूँ, तो मैंने ये चीज़ स्पिरिचुअलिटी से ही सीखी है कि आप दुनिया को जितना भी प्यार दे दो, लेकिन अगर आप खुद को प्यार नहीं कर रहे हो ना, तो कहीं ना कहीं आपके साथ गलत होता ही है, कहीं ना कहीं आपके साथ आपका दिल टूटता है, आपके साथ बुरा होता है, क्योंकि आप अपनी सोल को कहीं ना कहीं तड़पा रहे हो, अपनी सोल के साथ अच्छा नहीं कर रहे हो। अगर आप अपने साथ अच्छा नहीं कर सकते तो आप दुनिया के साथ कितना भी अच्छा कर लो, आपको वो रिटर्न में वैसा ही मिलेगा जो आप अपने लिए कर रहे हो। So start loving yourself. मैंने सबसे मैंने जब से लिखना शुरू किया, मैंने हमेशा यही चीज़ सबसे ज़्यादा प्रमोट करी है, टू लव आवर सेल्फ. मैंने बुक भी लिखी थी माइंड फक, मैंने उसमें भी यही चीज़ प्रमोट करी, to love our self, because that is the most important thing and the ultimate thing you should do to yourself.
Books की बात चली है तो काफ़ी इंटरेस्टिंग आपकी बुक के टॉपिक्स रहे हैं। तो थोड़ा अपनी किताबों में से कुछ आप बताना चाहें तो स्पेशली एक ओवर थिंकिंग पे भी आपने काफ़ी लिखा है। सो, आजकल आप जनरेशन्स को देखें तो बहुत सारे लोग ओवर थिंकिंग का शिकार हैं और इस ओवर थिंकिंग से धीरे धीरे कब कई लोग सुसाइडल तक पहुँच जाते हैं वो भी हमने देखा है। तो I think हम डिस्कस कर रहे थे तो आप बता भी रहे थे कि कई ऐसे रहे हैं जहाँ पे लोग सुसाइड की वर्ज पे थे और आपने उन्हें बचाया है। तो let's discuss about this if you can share that story where the person was suicidal and how could you help and what message you would like to give people जो लोग अभी शायद सोच रहे हैं अपने जीवन को अंत करना तो क्या आप उन्हें कह सकते हैं?
सो uh, जो स्टोरी है वो ऐसा है कि uh, आज से करीब दो साल पहले There was this girl Rajasthan से सो उन्होंने पहले एक दिन का सेशन लिया था, उन्होंने मुझे अपनी पूरी कहानी बताई थी। बेसिकली उनकी कहानी ये थी कि उनका ब्रेकअप हुआ था टेन ईयर्स का relationship था। तो टेन ईयर्स का relationship सुन के मेरे को लगा कि हाँ ये चीज़ बहुत सीरियस है। एंड उनके साथ एक्चुअली में वो चीज़ बहुत सीरियस हो गई थी क्योंकि उनकी mental health जो थी ना वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। इस हद तक ख़राब हो गई थी कि वो मेरे पास आने से पहले भी कई बार सुसाइड अटैम्प्ट कर चुकी थी। तो खैर कोई नहीं, मैंने उन्हें सजेस्ट किया कि आप मेरा वन मंथ का सेशन लें एंड मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको इस चीज़ से बाहर निकालने की। एंड वो कोशिश की शुरुआत हुई। दो चार दिन, पाँच दिन सेशंस लिए उन्होंने छः दिन, सात दिन तक सेशंस लिए, लेती रही एंड उनको बहुत अच्छा फील हो रहा था। उन वो बताती थी, मैं डेली उनसे चेक करता था इस चीज़ को लेकर कि कैसा चल रहा है, कैसा फील कर रहे हो। तो फीडबैक में वो हमेशा मेरे को पॉजिटिव ही बताती थी। अब थोड़ा बहुत तो इंसान फील करता ही है, आप कितना भी सेशन ले रहे हो, थोड़ा बहुत तो एक एक पार्ट ऑफ द एक पार्ट ऑफ द डे ऐसा आता ही है जहाँ पे आप सोचते ही हो कुछ ना कुछ नेगेटिव। तो वो छः आठ सेशंस लेने के बाद एक रात ऐसी आई जब उन्होंने मतलब उस दिन मेरी उनसे बात हुई थी, नॉर्मली she was fine. वो आके मुझे ज़रूर बताती थी कि रात में मेरे साथ ऐसा ऐसा होता है, कई बार मेरे को दिक्कत होती है, बट मैं जैसे तैसे मैनेज कर लेती थी। बट उस दिन क्या हुआ, I was talking to my girlfriend, जो अब मेरी वाइफ है, उस समय मेरी गर्लफ्रेंड थी, सो दैट वॉज अराउंड रात के तीन बज रहे थे। तो उनका मेरे पास व्हाट्सएप पे मैसेज आता है कि thank you so much for the sessions Anubhav, and आपने बहुत कोशिश करी सब चीज़ें सही रखने की, बट I don't think ये मेरे से हो पाएगा। तो वो मैसेज लाइक मैंने बताया, मैं उस समय अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहा था, सो वो मैसेज सुन के मेरे को, पढ़ के मेरे को काफ़ी धक्का सा लगा कि लाइक मेरे को एकदम से ये चीज़ क्लिक हुई कि क्या ये ऐसा तो नहीं है कि ये सुसाइड वगैरह ये कुछ ऐसी गलत चीज़ करने जा रही हैं। So I shared this with my wife. तो उन्होंने मेरे को यही चीज़ बोली कि uh, यार ये कुछ सीरियस हो सकता है, आप एक काम करो, आप इसे कॉल करो। वैसे मैं प्रोफेशनल टाइम्स तो नहीं था, ऑब्वियसली प्रोफेशनल टाइम नहीं था, एंड मैं कभी रात में बात भी नहीं करता ऐसे लोगों से, बट उस दिन and for that person I initiated, ठीक है, मैंने वो कॉल इनिशिएट करी, मैंने अप्रोच किया, मैंने कॉल करी and she picked up the call. She was badly crying, बहुत बुरी तरीके से रो रही थी वो। तो आ, मैंने उन्हें समझाने की कोशिश करी, उन्होंने थोड़ा समझा भी, पंद्रह बीस मिनट बात हुई, मैंने उनको फिर वही काम डाउन करने की कोशिश करी उस कॉल के दौरान। तो वो काम डाउन हुई, लेकिन वो पूरी तरीके से हुई नहीं, बट मेरी कॉल कट चुकी थी। एंड मेरी जो मेरी वाइफ हैं, उन्होंने उस समय मेरे को ये चीज़ बोली, वो she was on conference, तो वो सुन रही थी मेरी क्या बात हो रही है। तो उन्होंने मुझसे यही बोला कि she is still not, I I don't think she is still satisfied, तो I think you should call her again, आप एक बार फिर से इन्हें कॉल करो। तो मैंने उन्हें फिर से, मैंने कहा चलो ठीक है, मैं एक बार फिर से ट्राई करता हूँ, क्योंकि मुझे वो पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला नहीं था सामने से, और मुझे ये लगा जब मैं कोशिश कर रहा हूँ तो मैं एटलीस्ट वहाँ तक कोशिश करूँ जहाँ पे मुझे भी सेटिस्फेक्शन मिले कि हाँ सामने वाला ठीक है। तो मैंने फिर से उन्हें कॉल किया, फिर से मैंने उनसे बात करी, तब जाके वो थोड़ा काम डाउन हुई।
तो अगले दिन जब मेरी उनसे बात हुई तो उस समय उन्होंने मुझे बताया कि मेरे हाथ में पूरे मेडिसिन का पूरा ऐसे था, बहुत सारी मेडिसिन थी एंड मैं वो पूरी खाने वाली थी, तब मैंने आपको मैसेज किया था। तो वो सुसाइड ऑलमोस्ट करने वाली थी। वो मोमेंट था जब मुझे ये चीज़ क्लिक, जब मैंने वो बहुत ही पर्सनल लेवल पे एक्सपीरियंस किया था। बाकी लोगों ने कहानियाँ तो मुझे बहुत बहुत बताई हैं कि आपने मेरी, मेरे को ऐसे ऐसे बचाया, आपकी उस समय वीडियो देख ली थी तो मैंने अपनी जान मतलब लेते लेते मैंने अपने आप को रोक लिया ऐसे इस तरीके से। लेकिन वो जो एक पर्सनल एक्सपीरियंस हुआ मेरा किसी से वन टू वन, वो चीज़ मुझे बहुत क्लिक कर गई and still remember that.
That is so delicate मतलब कि एक मतलब कि जो ज़िंदा रहने की चाहत है वो लास्ट मोमेंट तक भी एक प्रयास तो करती है, अगर कोई सपोर्ट उस टाइम पे मिल जाए। तो मैं दर्शकों से यही कहना चाहूँगा, अगर कोई भी इस तरीके की चीज़ों से गुजर रहा है तो एक चीज़ का ख्याल रखें कि आपका कोई भी प्यार, कोई भी ब्रेकअप, आपकी नौकरी, आपका बिजनेस, कुछ भी आपकी ज़िंदगी से ज़्यादा कीमती नहीं है। और कभी भी हेजिटेट ना करें किसी से भी बात करने के लिए, चाहे फ्रेंड से बात करें, प्रोफेशनल सपोर्ट लें, माँ बाप से बात करें, लेकिन मेक श्योर करें कि आप बात ज़रूर करें, क्योंकि कई बार सिर्फ एक कॉन्वर्सेशन है जो उस इम्पल्स को आपको डील करने में आ, मदद कर सकता है। बहुत ही ब्यूटीफुल कहानी आपने सुनाई। और जो एक और कहानी आप मुझे बता रहे थे कि some fifty two year old lady was talking and all these things, what was that?
वो भी बहुत क्रेज़ी था। एक्चुअली क्या हुआ, आज से जब मैंने वीडियोस वगैरह स्टार्ट किया था, होता ये था कि मेरा जो कंटेंट होता था ना, उस कंटेंट में ऐसा लगता था जैसे मैं किसी से बात कर रहा हूँ, जैसे सुनो तुम मेरे साथ ऐसा मत करो, मतलब मेरा ये वीडियो है, अब ये वीडियो प्ले हो रही है तो सामने वाले को ये दिख रहा है कि मैं उससे बात कर रहा हूँ। अब जब आप डिप्रेशन में होते हो या साइकोलॉजिकल कुछ इश्यूज होते हैं तो आप उस चीज़ को, अब, अब एक, एक नॉर्मल इंसान है जिसकी नॉर्मल हेल्थ चल रही है, mental health, नॉर्मल कंडीशंस हैं, वो उस चीज़ को एक कंटेंट की तरह लेगा। लेकिन that lady, उन्होंने उस चीज़ को बहुत अलग तरीके से लिया। तो हुआ ये कि one day she took my session, उन्होंने मेरा एक सेशन लिया, तो मैंने बातचीत शुरू करी उनसे। तो उस शुरुआत में उन्होंने मेरे साथ uh, कुछ इस तरीके से बात करी कि अब आप बात क्यों नहीं करते हैं, आपको मैं रिप्लाई करती हूँ, आप रिप्लाई क्यों नहीं करते हैं, इस तरीके से। So I was all confuse कि यार ये किस तरीके से बात कर रही हैं, क्या हुआ, मैंने ऐसा क्या किया, मुझे समझ में नहीं आ रहा था। तो मैंने और जानने की कोशिश करी कि आप क्या कहना चाह रहे हो, आपकी क्या प्रॉब्लम क्या है, relationship की कोई प्रॉब्लम है, क्या आप बात करने के लिए आए हो, थोड़ा मुझे बताओ उसके बारे में, बैकग्राउंड दो। तो she started telling me कि ऐसा ऐसा हुआ। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता हूँ क्या हुआ था। तो फॉर द लास्ट टेन और फिफ्टीन डेज मैं शायद कंटेंट पोस्ट नहीं कर रहा था, मैं बिज़ी था। तो हुआ ये कि उन्होंने ये चीज़ सोची कि मैं दस पंद्रह दिन से अगर कंटेंट पोस्ट नहीं कर रहा हूँ तो शायद मैं बीमार हूँ।
तो उन्होंने क्रेज़ी हरकत करने की कोशिश करी थी। So she went to nearest police station. हाँ। <laughs> वहाँ पे उन्होंने जाके एक रिपोर्ट लिखवाई कि ऐसे ऐसे एक इंसान है she he is not posting any videos I don't think he is fine you should go and check out. She is from Tamil Nadu and I am from Delhi N C R. ये एक्चुअली में उन्होंने वर्ड टू वर्ड मुझे बताया था। So I was all shocked कि यार ये किस तरीके की बातें हो रही हैं। तो जब मैंने उनकी पूरी कहानी सुनी तो उन्होंने मेरे को यही चीज़ समझाई, यही चीज़ बता बताई कि वो बेसिकली मेरी वीडियोस के थ्रू उन्हें ऐसा लगता है कि मैं उनसे बात करता हूँ ऑन ए पर्सनल लेवल। मैंने एक वीडियो पोस्ट करी, उन्होंने उस वीडियो का रिप्लाई नीचे कमेंट में करा। अब मैं अगली जो वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ उन्हें ऐसा लग रहा है कि मैं उनसे बात कर रहा हूँ उस वीडियो का रिप्लाई करके। पहले मेरी कंसिस्टेंसी भी बहुत हाई रहती थी, वीडियो पोस्ट करने की फ्रीक्वेंसी बहुत हाई रहती थी। लाइक एक दिन में मैं तीन तीन वीडियोस पोस्ट करता था, तो उन्हें वो ऐसा लगता था कि मैं उनसे बात कर रहा हूँ। तो she got into that thing at that zone की वी बोथ आर टॉकिंग, और अगर बात नहीं हो रही है तो क्या। और she was such a big time stalker. उन्हें मेरी फैमिली के हर एक इंसान के बारे में, हर एक चीज़ के बारे में लेटेस्ट से लेटेस्ट अपडेट पता रहती थी, कौन क्या कर रहा है, कहाँ है। जो भी अगर थोड़ी सी भी चीज़ मेरी सोशल मीडिया पे कहीं पे कुछ दिख गई, वो तुरंत उसे ग्रैब करती थी और वो मेरे से बात करती थी। बहुत उन्होंने कोशिश करी कि मैं, आप मेरे फ्रेंड बन जाओ, ये कर लो, वो कर लो। I was like कि नहीं।
किस एज एज क्या थी?
She was fifty two years at that time, like two years back, so now she would be like fifty four.
Fifty two की एज में फ्रेंड बन जाओ, क्या बात है।
एक्चुअली मैं इसकी जो अदर साइड है इस केस की वो ये थी कि शी नीडेड अ पर्सन जिनसे वो बात कर सकें, क्योंकि वो, हाँ, तो उनके हस्बैंड वगैरह थे, वो परेशान रहती थी, डिप्रेशन में थी, उनको कोई समझता नहीं था, लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग थी फ्रॉम द होल फैमिली।
दैट्स इट या
तो उनको एक ऐसे इंसान, तो उन्होंने वो उन वीडियोस में एक सपोर्ट ढूँढने की कोशिश करी, फिर उन वीडियोस के ज़रिए, उन सेशंस के ज़रिए मुझ तक पहुँची, उस सेशन के ज़रिए मुझ तक पहुँची, तो मुझसे उन्होंने उम्मीद करी कि मैं उन्हें, उनसे बात करूँ। तो at the end she was just saying कि मैं आपसे बस एक ही चीज़ उम्मीद करती हूँ कि आप मुझसे बात कर लिया करो कभी भी मुझे नीड हो तो। अब इस तरीके की चीज़ों को मैं एंटरटेन नहीं कर सकता जब बात इतनी पर्सनल लेवल पे आ जाएगी। तो मैंने यही चीज़ बोली कि देखिए मैं लाइक इस तरीके के सेशंस ले सकता हूँ, लेकिन मैं आपसे उस लेवल पे बात नहीं कर सकता जो आप एक्सपेक्ट कर रही हो।
तो then what was the response?
बहुत उन्होंने मुझे सुनाया, <laughs> बहुत डांटा, आप बहुत बुरे हैं, आप फ्रेंडशिप नहीं कर सकते और ऐसे वैसे, ऐसी क्या ख़राबी है, ये है, पता नहीं क्या क्या बातें करने लगी हैं। मैंने कहा यार वो साइकोलॉजिकल इशू है, मैंने कहा छोड़ो, ज़्यादा नहीं पढ़ते हैं इस चीज़ में।
देन फिर उसके बाद में राइट तो उसके बाद में आगे कुछ रहा या फिर वहीं स्टॉप हो गया?
अच्छा, उनका हमेशा से ऐसा रहा कि लाइक आती हैं वो कभी कभी फिर आती हैं। मैंने उन्हें ब्लॉक भी किया, मैंने कहा ऐसे लोग शायद ठीक नहीं है कि इस तरीके से वो हमारी वीडियोस देखें और फिर आगे चल के और कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो। सो आई वाज लाइक कि ऐसे लोग को ब्लॉक कर देना सही रहता है, क्योंकि जब वो आपसे कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं किसी तरीके से तो वो अपने जोन में जैसे तैसे हैंडल कर लेंगे। लेकिन अगर वो आपको अपना डिपेंडेंट, आपके ऊपर डिपेंडेंट हो जाएँगे किसी भी चीज़ को लेकर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, तो फिर वो उनके लिए भी हेल्दी नहीं होगा और एक टाइम के बाद आपके लिए भी हेल्दी नहीं होगा।
Right and I think she should seek a professional help as well कि और भी अगर प्रोफेशनल हेल्प चाहिए हो, जब आप कुछ चीज़ बिल्कुल ही आपे के बाहर जा रही है तो ऐसे में एक प्रोफेशनल मदद भी मिले तो अच्छी बात होती है। तो ये जो ओवर थिंकिंग है, आपने काफ़ी अपनी किताबों के बारे में ज़रा कुछ बताएँ अनुभव, कि बड़ी इंटरेस्टिंग से आपने टॉपिक लिखे हैं और कौन कौन सी किताबें हैं और उनका एक हल्का सा जिस्ट बता सकें कि क्या आपने उसमें डिस्कस किया है।
किताब लिखने की शुरुआत हुई थी 2020 से। कोविड चल रहा था। आ, उस समय मैं ऐसा था कि मतलब मैं हमेशा से कोट्स वगैरह ये सब मैं लिखता ही था वीडियोस भी बना रहा था। पॉपुलैरिटी भी अच्छी हो गई थी। उस समय काफ़ी फॉलोअर्स बढ़ रहे थे सब कुछ था। तो उस समय मेरा था मन कि मैं बुक लिखूं। एक एक एनर्जी एक बाई बाई की I should write a book so सबसे पहले मैंने वाई नॉट मी लिखी। Why not me a feeling of millions वो किताब है जो मेरी अपनी खुद की कहानी है। जो मेरा फ़र्स्ट ब्रेकअप हुआ था फ़र्स्ट टाइम प्यार हुआ तो वो पूरी एक कहानी है उसमें। एंड जब वो बुक हुई लॉन्च हुई got very successful best seller रही इंडिया मतलब नेशनल बेस्ट सेलर रही। एंड
नहीं एटी तक कितनी एटी थाउज़ेंड करीब बुक्स सोल्ड हो चुकी हैं उसकी कितनी हो चुके हैं?
तो वो उस चीज़ पे मैं बताता हूँ उसमें एग्जैक्टली क्या है। सो, पहले मैंने वाई नॉट मी लॉन्च करी उसके कुछ दिनों
डायरेक्टली पब्लिशर मिल गए थे या पहले सेल्फ करनी पड़ी?
बताता हूँ। सो, हुआ ये था कि जब मैंने सबसे पहले जब मैं बुक लॉन्च कर रहा था तो उस समय मुझे कोई नॉलेज नहीं थी बुक लॉन्च करने की। मैंने जो भी इंटरनेट पे थोड़ा बहुत पढ़ा तो मुझे बस एक चीज़ पता चली कि Amazon Kindle is the best platform to publish a book और वो कोविड का टाइम था उस वजह से कोई पब्लिशर या कोई प्रिंटिंग प्रेस ओपन नहीं थी वर्किंग में नहीं थी। तो उस समय मैं किसी भी ऐसे फ़िज़िकल फॉर्मेट में नहीं जा पा रहा था। तो मेरे लिए उस समय बेस्ट ऑप्शन था कि मैं ई बुक फॉर्मेट में लॉन्च करूँ। So I approached Amazon Kindle वहाँ पे मैंने अपना प्रोफ़ाइल बनाया और वहाँ पे अपना बुक लॉन्च करी। सो फॉर द नेक्स्ट मतलब बीइंग अ डेब्यू ऑथर मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी कि मेरी बुक अगले फिफ्टी सिक्सटी डेज़ तक लाइक I guess डेढ़ से दो महीने तक मेरी book number one best seller रही थी।
क्या बात है।
हाँ। So that was the achievement फिर वहाँ से I got approaches from two big giants Penguin and Harper वहाँ से वो अप्रोच मिली मेरे को इन दोनों से। सो, मैंने काफ़ी रिसर्च करी काफ़ी सोचा क्या करना चाहिए किसके साथ जाना चाहिए। They they both were offering their own things हम आपको ये दे सकते हैं हम आपको ये दे सकते हैं। सो एट द एंड मैं हार्पर के साथ गया था। तो वहाँ पे मेरी आ, क्या कहते हैं पब फ़िज़िकल फॉर्मेट में पेपर बैग फॉर्मेट में बुक पब्लिश हुई थी अक्टूबर नवंबर में जाके। इस बीच मैंने एक और बुक भी पब्लिश करी वो भी मैंने ई बुक फॉर्मेट में करी। Hands down the simplest ways to move on so उस बुक में मैंने पूरी मूव ऑन करने को लेकर पूरी सब बताया कि कैसे आप मूव ऑन कर सकते हैं। बहुत बड़ी बुक नहीं थी फोर्टी फिफ्टी पेजेस की वो बुक है अमेजॉन किंडल पे ही है। ताकि कम डेटा में बहुत ज़्यादा कंटेंट हो जाता है तो लोग उसमें फिर नहीं पढ़ते हैं अवॉइड कर देते हैं। तो मैंने सोचा एक शॉर्ट एंड क्रिस्प रख के उसको अच्छे से लोगों को दिखाते हैं, पढ़ाते हैं। तो लोगों ने वो पढ़ी, उसको भी प्यार दिया, वो भी बेस्ट सेलर रही। फिर उसके बाद ट्वेंटी ट्वेंटी टू में माइंड फक आई।
That is all about over thinking कि आप कैसे अपनी ओवर थिंकिंग को कंट्रोल कर सकते हैं। प्लस सिर्फ़ उतना ही नहीं कि आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। आपको कहाँ कहाँ पे ओवर थिंकिंग होती है ये भी मैंने बहुत आ, उस पर बहुत इंपॉर्टेंस दी है।
हम्म।
सो
कहाँ कहाँ पे होती है फॉर एग्जांपल अभी क्या?
relationships में ओवर थिंकिंग अलग तरीके की होती है। पर्सनल लाइफ में अलग।
जैसे कि कुछ एग्जांपल दे सको तो।
अब relationship में ओवर थिंकिंग इस चीज़ की होती है कि आप relationship में एक इंसान के साथ में अब आपको समझ में नहीं आ रहा कि आपकी सपोज़ कोई एक इंसिडेंट हुआ आ, सामने वाला कुछ कर रहा है शक कर रहा है अब आपकी इस बात पे ओवर थिंकिंग चल रही है कि उस शक को कैसे ख़त्म करें। Trust issues to trust issues हो गए दोनों के बीच में उस चीज़ पे ओवर थिंकिंग चल रही है कि ट्रस्ट इश्यूज़ को कैसे बिल्डअप करें। या आप उस जगह पे हैं जहाँ पे आपसे किसी आपका किसी ने ट्रस्ट तोड़ दिया अब आप ओवर थिंकिंग कर रहे हो तो कि इस ट्रस्ट को कैसे बिल्डअप करें। तो बहुत सारे सेगमेंट्स बहुत सारे सब कैटेगरीज में मैंने मतलब वो बुक ऐसी बुक है अगर कोई एक बार पढ़ेगा स्पेशली अगर किसी को चाहे वो relationship पॉइंट ऑफ़ व्यू से पढ़े चाहे वो फैमिली पॉइंट ऑफ़ व्यू से पढ़े चाहे वो पर्सनल पॉइंट ऑफ़ व्यू से पढ़े तो उसको उसको हर सवाल का जवाब मिलेगा। बाकायदा क्वेश्चंस लिखे हुए हैं उसमें और बाकायदा उनके आंसर्स लिखे हुए हैं विद एग्जाम्पल्स की इस सिचुएशन में ये करना चाहिए। तो ज़ाहिर सी बात है मेरा जो उस बुक का कॉन्सेप्ट जो मेन जो पर्पस था लिखने का वो यही था कि आपको अगर आपके हर सवाल का जवाब मिल जाए ना तो आप ओवर थिंकिंग करना अपने आप कम कर देंगे। ओवर थिंकिंग तब करता है इंसान जब उसको जवाब नहीं मिलता वो परेशान होता है। बहुत सोचना शुरू तब करता है जब उसको जवाब ही नहीं मिलता। अब आपको जवाब मिलने शुरू हो जाएँगे तो नेचुरली आपकी ओवर थिंकिंग कम होगी।
आप कुछ हिंदी इंग्लिश में लिखे थे और ऐसा भी कुछ किस्सा था कि बैन हो गई थी एक बार बुक?
सो, हुआ ये था कि इंग्लिश लैंग्वेज मैंने स्टार्ट करी थी। मैं हिंदी में ही प्रेफर करता हूँ मैं इंग्लिश में आज भी प्रेफर नहीं मतलब खुद जब मैं लिखता हूँ तो मैं हिंदी में ही लिखता हूँ सबसे पहले बुक।
अच्छा।
और पब्लिश मैंने हमेशा दोनों बुक्स एक साथ करी हैं दोनों formats languages basically English and English. अब लोग कंफ्यूज हो जाते हैं शुरुआत में मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई थी लोगों को इस चीज़ को क्लियर करने में कि इंग्लिश क्या है और इंग्लिश क्या है। तो इंग्लिश तो सबको पता है इंग्लिश इंग्लिश है। ये इंग्लिश बेसिकली वो है जो लैंग्वेज जो हम यूजुअली हम टेक्स्ट में यूज़ करते हैं बट वर्ड्स इंग्लिश में लिखते हैं लेकिन हिंदी में मतलब लिखा होता है ठीक है।
होते हिंदी में यस यस या।
तो ये चीज़ मैंने स्टार्ट करी। बहुत सारे इंग्लिश ऑथर्स नहीं थे कुछ बुक्स थी लेकिन वो पेपर बैक फॉर्मेट में थी ई बुक में एक भी बुक नहीं थी। तो बुक लिख ली उसे ट्रांसलेट भी कर लिया मेरे पास दोनों फॉर्मेट्स थे दोनों को अपलोड कर दिया। अब पब्लिश करने के डेढ़ महीने बाद मेरे पास एक मैसेज क्या कहते हैं ईमेल आता है that your account is temporarily blocked.
Book best seller होने के बाद के बाद?
Book best seller हो चुकी थी बुक अच्छी चल रही थी अमेज़न भी कमा रहा था मैं भी कमा रहा था सब कुछ अच्छा हो रहा था। उस पॉइंट में मैंने बताया ना मेरा हार आ, जो पब्लिशर है हार्पर वो मुझे खुद बताते हैं कि 2020 में जो हार्पर की बेस्ट सेलर बुक थी वो आप ही की बुक थी क्योंकि उस समय पे कोई बुक ना इतनी आई थी और ना ही कोई इतनी बुक चल रही थी। तो ज़ाहिर सी बात है बिज़नेस अमेज़ोन को भी मिल रहा था। तो हुआ ये था कि उन्होंने वो बुक बेसिकली उसकी लैंग्वेज की वजह से वो हट हट गई थी बुक और जो क्योंकि लैंग्वेज का फॉल्ट था तो उन्होंने मेरा अकाउंट भी क्लोज़ कर दिया।
अब मैं बहुत परेशान। अब इस बीच फॉर्चुनेटली मेरे पास दो तीन लोगों के कॉन्टैक्ट्स आ चुके थे, क्योंकि जब मेरी book number one best seller चल रही थी तो बहुत तो अमेज़न किंडल ने अपने प्रमोशन के लिए मुझे अप्रोच करना शुरू किया अलग अलग लोगों ने करा। तो मैंने उन्हीं लोगों को बताया कि मेरे ऐसे ऐसे मेरा अकाउंट ब्लॉक हो गया, मुझे समझ में नहीं आ रहा क्यों हुआ। तो उन्होंने मेरे को एक हफ़्ते के बाद, तीन चार दिन या पाँच दिन हाँ तीन चार पाँच दिन के बाद उन्होंने मुझे इसका रीज़न बताया कि आपकी बुक इंग्लिश फॉर्मेट में थी, इस वजह से आप, हमारे सिस्टम ने ऑटोमेटिकली उसको रिमूव कर दिया। तो मैंने कहा जब ये बुक इंग्लिश फॉर्मेट में थी और आपका प्लेटफॉर्म सपोर्ट नहीं कर रहा है तो आपका प्लेटफॉर्म एक्सेप्ट क्यों करा पहले ऑन द फ़र्स्ट प्लेस? उसको अपलोड ही नहीं करना चाहिए था ना। तो उनको ये चीज़ समझ में आई कि उनके एंड से गलती हुई और उन्होंने मेरे को इस चीज़ का एश्योर और फिर इस चीज़ पे भी हमारी बहुत डिबेट हुई थी मेरी और उनकी टीम से, एंड उनकी टीम सिंगापुर में बैठती है तो वहाँ से वो लोग आ, सब हैंडल करते हैं। तो उन्होंने वहाँ पे बहुत टीम मीटिंग्स हुई इस चीज़ को लेकर। सो एट द एंड उन्होंने इस चीज़ को ऑफिशियल किया कि इंग्लिश फॉर्मेट में बुक लॉन्च होंगी एंड आपकी बुक आगे से कभी बैन नहीं होगी अगर आप कोई भी बुक पब्लिश करते हो फ्यूचर में। So they gave me that assurance कि आगे से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सो, वहाँ पे मैं मेरा एक रोल था कि मैंने मेरी वजह से इंग्लिश फॉर्मेट को उन्होंने एक ऑफिशियल फॉर्मेट अपना बनाया, क्योंकि इससे पहले वो उस, उसके सिस्टम के लिए वो अनसपोर्टेड लैंग्वेज थी, या तो हिंदी में हो या इंग्लिश में हो। अब वो इंग्लिश है तो वो वर्ड्स वो वो इंग्लिश के वर्ड्स बनते नहीं थे इस वजह से। तो वहाँ पे एक ऑफिशियल उन्होंने अनाउंसमेंट किया था कि now they have open this English format for their platform.
क्या बात है। तो अब वो एक्सेप्ट करते हैं प्रॉपरली।
हाँ हाँ।
क्या बात है, ये तो पूरा बहुत सारे लोगों की हेल्प कर दी तुमने। वेरी गुड। डील कैसे करें ओवर थिंकिंग के लिए? कुछ अगर तीन चार स्टेप्स अगर हमारी ऑडियंस को कह सको, how to deal with over thinking.
मैं समझता हूँ सबसे पहली चीज़ जो हमें करनी चाहिए वो ये कि हमेशा पॉजिटिव साइड को देखना चाहिए। हमारी प्रॉब्लम ये है एज ए ह्यूमन बीइंग हम हमेशा नेगेटिव की तरफ ज़्यादा जल्दी अट्रैक्ट होते हैं, ज़्यादा जल्दी चले जाते हैं। हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, या तो एक पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है, और होना जो है वो आप कंट्रोल नहीं कर सकते। अगर किसी हद तक कंट्रोल कर भी सकते हैं तो वो आप कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें लाइफ में ऐसी होती हैं जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते। तो हमेशा पॉजिटिव साइड देखो और हमेशा आउटकम के लिए भी रेडी रहो कि जो भी आउटकम होगा उस चीज़ के लिए आप अपने आप को प्रिपेयर करो। जो चीज़ आपके हाथ में नहीं है उस चीज़ के बारे में सोचने से आप कुछ भी नहीं कर सकते। अगर मेरे हाथ में नहीं है कि मैं कुछ चीज़ कर सकूं तो मैं उसके बारे में चाहे जितना मर्ज़ी सोच लूँ, उससे सिर्फ मेरी mental health ख़राब होगी, उससे मेरे को कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। तो ये एक चीज़ है जो मैंने सीखी है, मैं समझाना चाहता हूँ, मैं मैंने हमेशा लोगों को बताई है। दूसरी चीज़, हमेशा अपनी चीज़ों को शेयर करते रहो लोगों के साथ में। जब एक इंसान अपने आप को आइसोलेट कर लेता है, अकेलेपन में चले जाता है, तो वहाँ से वो इंसान ज़रूरत से ज़्यादा सोचना शुरू कर देता है। जब आपके पास कोई काम नहीं होता है करने को, आप खाली होते हो, आपके अकेलापन होता है, तो आप सोचना शुरू कर देते हो। So start doing something, start talking to people. आप लोगों से बात करो, कम्युनिकेट करो। कुछ तो ऐसे दोस्त होंगे, कुछ तो ऐसे फैमिली मेम्बर होंगे जिनके साथ आप कंफर्टेबल होगे, तो उनके साथ अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर करो, अपनी चीज़ों को शेयर करो, get comfortable with them so that you can share things and you can vent out. दिल से बाहर निकालनी बहुत ज़रूरी है चीज़ें। हमारे साथ दिक्कत ये है कि हम अपने दिल में रखते हैं, सोचते हैं कि नहीं किसी को परेशान करते, कोई क्या सोचेगा, लोग जज करेंगे। इतनी परवाह मत करो कि कौन क्या सोचेगा, कौन क्या जज करेगा। आपके मन से चीज़ें बाहर निकलनी बहुत ज़रूरी हैं। बाकी इसके अलावा meditation तो एक चीज़ होती है जो मैंने हमेशा खुद भी ट्राई करी है एंड लोगों को भी यही एडवाइस किया है कि आप meditation किया करो। और meditation ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसे बैठ के meditation कर रहे हो, वो एक अलग तरीका है, वो एक अलग जोन है और हर कोई वो कर भी नहीं पाता। हर कोई अपने गॉड से या स्पिरिचुअली से स्पिरिचुअली कनेक्ट नहीं कर पाता या सोल से कनेक्ट नहीं कर पाता उस तरीके से। तो आप सिर्फ अपने आप अपने मन की आवाज़ को सुन के अपने मन में बातें करके अपनी सोल से कनेक्ट कर सकते हो। वो चीज़ भी बहुत ज़रूरी है, वो चीज़ भी आपको हेल्प करती है to calm yourself down. अपने आप को समझाना कि शांत रहो, अपने आप से माफ़ी मांगना अगर कोई गलत चीज़ तुमने करी है, ये सब चीज़ें भी आपको ओवर थिंकिंग कंट्रोल करने में हेल्प करती हैं।
लवली। और कभी तुम खुद अगर एग्जॉशन या बर्नआउट महसूस करते हो या फिर कभी तुम्हें जब स्ट्रेस होता है तो क्या टेक्निक्स फॉलो करते हो अपनी इनर वेलनेस को मेंटेन करने के लिए?
जैसा कि मैंने अभी बताया कि मैं स्पिरिचुअली एक्टिव हूँ, so I believe in God and I try my best to connect with him. तो जब आप किसी एक डिवाइन लाइट में या किसी एक पावर में बिलीव करना शुरू कर देते हो या उसमें अपना विश्वास बैठाना शुरू करते हो, तो वहाँ से भी आपको बहुत हिम्मत मिलती है जहाँ पे भी आप फंस जाते हो। जब आप किसी सिचुएशन में फंस गए हो या आपके दिमाग में कोई चीज़ बहुत ज़्यादा चल रही है, आपको एग्जर्शन फील हो रहा है, एग्जॉस्टेड फील कर रहे हो, सो अपने उस गॉड से कनेक्ट करके आप अपने आप को शांत कर सकते हो। वहाँ से आप, और जब आप मन से बात करते हो किसी से तो आपको वो आवाज़ भी मिलती है वापस। एक जैसे कहते नहीं है कि जब आप एक यूनिवर्स में कोई मैसेज भेजते हो तो यूनिवर्स से वापस रिवर्ट आता है। सो वो चीज़ मुझे हेल्प करती है काम डाउन करने में। साथ ही साथ अगर मैं या तो मैं खुद को अपने आप मोटिवेट करता हूँ, अपने उस सिचुएशन से अपने आप को मैं खुद हैंडल करता हूँ, या अगर मेरे को खुद समझ में नहीं आ रहा होता है, so I seek my help to my wife कि अब मेरी वाइफ मुझे हेल्प करे उस चीज़ में, I share things with her. अगर वो भी चीज़ मेरे को वर्कआउट नहीं करती है तो मैं फैमिली में और लोगों से बात करता हूँ जो बड़े हैं कि ऐसे ऐसी सिचुएशन चल रही है। सो आई सबसे पहले मैं खुद कोशिश करता हूँ कि मैं अपने एंड पे उस चीज़ को हैंडल कर लूँ, लेकिन अगर फिर भी हेल्प नहीं होती, क्योंकि एक इंसान कितना भी स्ट्रांग हो, कितना भी कुछ भी कर ले, बट कभी ना कभी लाइफ में दूसरे लोगों की ज़रूरत पड़ती ही है।
तो वो चीज़ भी मेरे को हेल्प करती है, कोई फैमिली मेम्बर हो, बड़े भाई हैं मेरे, पापा हैं, मम्मी हैं, उनसे कुछ शेयर कर लिया, उनका ज़रा सा कुछ बोल देना कि सब ठीक हो जाएगा, वो भी बहुत हिम्मत दे देता है उस वक्त पे जब आपको बहुत ज़रूरत होती है। आपका वाइफ का, आपके पार्टनर का कांस्टेंट सपोर्ट, वो भी बहुत हेल्प करता है उस चीज़ से ओवरकम करने में।
तो वाइफ का क्या रोल आप देखते हैं अपनी लाइफ में apart from personal relationship professionally वो कैसे आपको मदद करती हैं? How she helps you in maintaining your composure और आई थिंक एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है आपकी मैरिज की भी। So if you can share that as well
wife का मेरा हमेशा से एक रोल ये भी रहा है कि सिर्फ इमोशनल लेवल पे नहीं, उन्होंने मेरे को प्रोफेशनल लेवल पे भी बहुत सपोर्ट किया है। और एक होता नहीं है कि पीछे से धक्का लगाना कि तुम चलो मैं हूँ पीछे, मैं संभाल लूँगी सब, वो वाली चीज़ उन्होंने हमेशा से करी है। जो एक पार्टनर का सपोर्ट चाहिए होता है ना एक इंसान को आगे बढ़ने के लिए। वैसे तो देखिए कहते हैं कि इंडिपेंडेंट होना ज़रूरी है, बट कभी ना कभी we we all are human beings, तो हमें कभी ना कभी ज़रूरत पड़ जाती है किसी इंसान की जो हमें पीछे से धक्का लगाए, मोटिवेट करे। तो वो चीज़ उन्होंने हेल्प करी है हमेशा से मेरे को, एंड इनफैक्ट कंटेंट में भी कई बार हेल्प करी है। अब आपका सारा काम दिमाग का है, तो जहाँ तक आप सोच सोच पा रहे हो, जहाँ तक आपने कोई टॉपिक सोच लिया सोच लिया, लेकिन कई बार आप फंस जाते हो। मेरे साथ भी वही चीज़ होती है कि मैं मैं कई बार नहीं समझ में आता कि मैं आगे क्या सोचूं, किस टॉपिक पे बोलूं, किस टॉपिक पे कुछ लिखूं, मुझे नहीं समझ में आता। तो she helps me, she sits with me कि आओ बताओ मुझे क्या चाहिए, क्या दिक्कत है। मैंने कहा ये ये दिक्कत है, अच्छा ठीक है मैं बताती हूँ, तुम इस टॉपिक पे लिखो, अच्छा इसमें ये पॉइंट सेट करो। तो शी कॉन्स्टेंटली हेल्प्स मी, चाहे मैं दुनिया को कितना भी ये चीज़ आ, कित, कितना भी उनको ये दिखाता हूँ या उनकी हेल्प करता हूँ, लेकिन जो मेरी हेल्प करता है वो मेरी वाइफ है। जो मेरे को कंटेंट में, इनफैक्ट कभी कभी relationship एडवाइसेस में भी मैं उनसे उनका ओपिनियन जानने की कोशिश करता हूँ कि तुम बताओ ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए, वहाँ पे भी she helps me a lot. तो इनका प्रोफेशनल सपोर्ट भी है, साथ ही साथ इमोशनल सपोर्ट तो है ही हमेशा से।
ब्यूटीफुल लव मैरिज रही है?
बिल्कुल लव मैरिज है।
तो क्या दोनों घर वाले मान गए थे या दिक्कतें आई थी?
दिक्कतें ऑब्वियसली थोड़ी बहुत आई थी, बहुत ज़्यादा दिक्कतें नहीं आई थी, लेकिन हाँ फाइनली माने थे। फोर इयर्स का हमारा relationship था। फोर इयर्स के relationship के बाद हम लोगों ने लाइक शुरुआत करी इस चीज़ की कि हाँ भाई अब बात करनी है ये वो। पहले खुद को इंडिपेंडेंट बनाया, क्योंकि कहीं ना कहीं एक चीज़ थी कि एक सफिशिएंट नहीं था जो एक प्रैक्टिकल लाइफ जीने के लिए चाहिए होता है, तो पहले उतना करा अपने अपने लिए। बाकी एक छोटी सी चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, मैं इस पर ऑलरेडी एक बुक लिख रहा हूँ।
अच्छा।
<laughs> सो uh, मैं बहुत कुछ रिवील तो नहीं कर सकता, बट हाँ uh, हमारी लव मैरिज हुई है, that is true.
Lovely. So any two to three final before we go to rapid fire, two three relationship advice that you can give to people who are in relationship and who want to protect it properly.
सबसे पहली चीज़ तो मैं यही कहना चाहूँगा लोगों से कि कम्युनिकेट करो कभी भी कोई भी प्रॉब्लम है, क्योंकि लोगों के साथ दिक्कत यह है कि आप अपने पार्टनर से नहीं दूसरों से पहले बात करना शुरू कर देते हो, कभी अपने फ्रेंड से, कभी अपने बेस्ट फ्रेंड से, कभी किसी थर्ड पर्सन से।
जो भी प्रॉब्लम है, चाहे वो हस्बैंड वाइफ की हो, चाहे वो चाहे वो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की भी क्यों ना हो try to communicate your problems with each other क्योंकि लोगों के साथ दिक्कत ये होती है, वो बाहर चले जाते हैं, वो अंदर नहीं डिस्कस करते। आप अपने अपने पार्टनर के साथ डिस्कस करोगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होने के 90 परसेंट चांसेस होते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता है कि हमारे पार्टनर कोई प्रॉब्लम फेस कर रहा है। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप अपने पार्टनर के साथ में अपनी प्रॉब्लम्स शेयर करो। दूसरा, लॉयल्टी बहुत इंपॉर्टेंट है मेंटेन करना। अगर आप लॉयल्टी मेंटेन नहीं करोगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। चीटिंग वाली चीज़ है एंड वो कर्मा है, वापस आता ही है कभी ना कभी। आप किसी के साथ गलत करोगे तो वो आपके साथ वापस कभी ना कभी किसी ना किसी फॉर्म में होगा। सो लॉयल्टी वाली चीज़ मैं हमेशा ये बोलता हूँ, try to maintain it as much as you can. और एज you can की कोई बात ही नहीं है, you have to <laughs> maintain it, उसमें तो कोई ऑप्शन ही नहीं है if you are in a relationship.
<laughs> Right right
बाकी आ, हमेशा अपने आप को ओपन करो कॉन्वर्जेशंस के लिए, क्योंकि कई बार ये होता है कि आप सामने वाले को इतना मजबूर कर देते हो कि वो आपसे खुल के शेयर नहीं कर पाता हर एक चीज़। Don't restrict, हाँ, जजमेंट नहीं होना चाहिए, लाउड रिएक्शन नहीं होना चाहिए।
judgement should not be there.
कई बार एक पार्टनर को पता होता है कि मैं अगर सामने वाले से ये चीज़ शेयर करूँगा तो वो लाउड रिएक्ट करेगा। अब इंसान है, झूठ बोल दिया, गलती कर दी, तो वो उस चीज़ को अगर कन्फेस भी करना चाहे तो वो नहीं कर पाता इस डर से। तो अपने आप को इतना ओपन रखना चाहिए कॉन्वर्जेशंस के लिए कि सामने वाला एक सेंसिटिव टॉपिक पर बात कर सके या कुछ ऐसी अनकंफर्टेबल चीज़ें डिस्कस कर सके जो शायद उसके मन में है लेकिन वो कर नहीं पा रहा है या उससे कोई गलती हो गई वो शेयर नहीं कर पा रहा है। सो अपने रिएक्शंस को इतना लिमिटेड रखना चाहिए। ये जो मैं समझता हूँ सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं।
Lovely Anubhav. So now we will move to the rapid fire. अब चीज़ें बड़ी फास्ट होंगी। Rapid fire with Anubhav, let's start. कोई भी एक पोएम जो सबसे दिल के करीब है, एक बार हो जाए यहाँ पे।
सुन, दिल मत तोड़ना यार। एक आस है दिल में तेरे साथ रहने की, एक प्यास है मेरे होठों पे तेरे गम को पी जाने की, एक मासूमियत है चेहरे पे तुझे चूम जाने की, इसे कभी रोकना मत यार। सुन, दिल मत तोड़ना यार। कैद कर लेना चाहता हूँ तुझे अपनी बाहों में, कि दुखों का साया भी ना पड़े तुझ पे कभी। रखना चाहता हूँ नज़रों के सामने तुझे मेरी इन पलकों की छाँव में, लेकिन रुख मत मोड़ना यार। सुन, दिल मत तोड़ना यार। बैठना है तेरे साथ, दो बातें करनी है तुझसे, हंसते खिलखिलाते झूमते मुस्कुराते, इस खुशी की वजह है तू, कभी बदल मत जाना यार। सुन, दिल मत तोड़ना यार। ख्वाहिश है मेरी पहनाने हैं कंगन तुझे, निभानी है तेरे साथ वो सारी कस सारी रस्में जिनके वादे किए हैं मैंने।
वाह।
पूरा करूँगा हर वादा, तू भरोसा रखना यार। सुन, दिल मत तोड़ना यार। कोशिश करूँगा आखिर तक, जब तक तेरी आंखों में तड़प देखूँगा मेरे साथ रहने की, बस कभी मुझसे समझौता मत करना यार। सुन, दिल मत तोड़ना यार।
आता है गुस्सा तेरी ज़िद पे, मन करता है जैसे खुद को कुछ कर दूं, लेकिन रोक लेता हूँ खुद को, क्योंकि जान है तू मेरी। मुझे जितना दर्द होगा उतना होगा तुझे भी। तू रूठ मत जाना, लेकिन छोड़ के मत जाना यार। सुन, दिल मत तोड़ना यार।
क्या बात है जी। <laughs> वेल डन, ब्यूटीफुल। अगर आपको लव गुरु बना दिया जाए तो प्यार का पहला लो अगर लाना हो तो क्या होगा वो?
धोखा देने वाले को बहुत कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी।
<laughs>
धोखेबाजों की कमी नहीं है क्योंकि।
दर्द, दिल का दर्द मैं समझ पा रहा हूँ। अगर आपकी पोइम्स को सॉन्ग में ट्रांसफॉर्म किया जाए तो कौन सा आर्टिस्ट उन्हें परफॉर्म परफॉर्म करना चाहिए?
बी प्राक। जानी और बी प्राक का अपना अपने जैसा ही जॉनर चल रहा है इस समय। वही सेम दिल जले आशिक वाला।
परफेक्ट। किसी फेमस बुक का एंडिंग रीराइट करना हो तो कौन सी बुक होगी वो?
I am not into books. मैंने अभी तक
कोई मूवी हो जिसकी एंडिंग रीराइट करनी हो?
सो आशिकी टू में जो एंडिंग सीन था कि वो क्या कहते हैं, लड़का सुसाइड कर लेता है, लड़की बन जाती है बहुत बड़ी singer. So I want to rewrite that कि भाई दोनों अपना एक साथ बैठते हैं, वो उसको अंडरस्टैंड करता है, वो उसकी सक्सेस को एक्सेप्ट करता है and they live happily after that.
सिर्फ मूवी का टाइटल यूज़ करके अपनी लाइफ को डिस्क्राइब करना हो तो कौन सी मूवी का नाम होगा?
भागम भाग। भाग ही रहा हूँ मैं जब से।
सही है। माइंड रीडिंग या फ्यूचर प्रेडिक्शन, क्या चूज करोगे?
माइंड रीडिंग।
क्या बात है,
एक बार को विश्वास कर लेंगे लोग, फ्यूचर प्रेडिक्शन पे विश्वास नहीं करेंगे।
सही बात है। माइंड रीडिंग तो बहुत लोग कर रहे हैं आजकल। अपने टीनेज सेल्फ को कोई एडवाइस देना हो तो क्या एडवाइस दोगे?
कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा, जो चल रहा है चलने दे।
After long day of writing कैसे रिलैक्स करते हो?
थोड़ा पर्सनल है but I just love to hug my wife. पूरा दिन काम करने के बाद मैं उनके पास जाता हूँ, पाँच मिनट हग करता हूँ, उसके बाद मैं पूरा रिलैक्स हो जाता हूँ।
लवली, ब्यूटीफुल। कोई wellness प्रैक्टिस जो रेगुलरली करते हो?
स्पिरिचुअलिटी मैंने हमेशा से ये चीज़ मानी है कि आप अपने आप को स्पिरिचुअली कनेक्ट एक्टिव रखते हो ना, तो आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें सॉर्ट होती हैं। You get meanings, you get to know the meanings of things which are happening in your life. वो चीज़ बहुत ज़रूरी है। अपने आप को स्पिरिचुअली एक्टिव रखना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत से लोग बहुत देर से रियलाइज़ करते हैं, जाना हर किसी को वहीं उसी रास्ते है। कुछ लोग जल्दी चले जाते हैं, कुछ लोग बहुत देर से चले जाते हैं, कुछ लोग बीच रास्ते से चले जाते हैं।
बचपन का कोई ऐसा सपना जो अभी भी पूरा होना बाकी है, जो अभी भी आप परसू करते हो?
मुझे गाड़ियों का बहुत शौक है। So I want to own my own luxury car. So that is Mercedes C class.
कोई स्पेसिफिक?